हेलो एवरिवान, वेलकम टू माई चैनल, देखिए फ्रेंड्स आज मैं आपको राउंड शेप में डोर्मेट बनाना सिखाऊंगी फ्रेंड्स यह बहुत ही आसान है और यह देखिए आज मैंने यह 40 फंदे से बनाया है 40 फंदे का काफी बड़ा बनेगा जैसे आपको पूजा कासन वगरा बनाना है तो आप 40 फंदे का बना लीजिए और साड़ी और चुनी से तो और भी बड़ा बनेगा तो फ्रेंड्स अगर आपको यह पसंद है तो प्लीज इसे लाइक कर लीजिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए चलते हैं बनाना स्टार्ट करते है देखिए यह डोर मेट मर्ट बनाने के लिए मैंने नाइन नमबर की निडल्स का मैंने इसमें योज किया है और हम यह दो कलर से बनाएंगे तो देखिए फ्रेंड्स इसका डिजाइन पहले भी मैंने डाल रखा है लेकिन काफी सारी रिक्वेस्ट आये थी कि मैं हमें बड़ा बनाना है बड़ा बना के दिखाए तो देखिए सबसे पहले हम इसमें फंदे डाल लेंगे 40 फंदे का मैं बताऊंगी और यह वाला थ्रेड थोड़ा सा हम बड़ा रख लेंगे यह देखिए ऐसे हम एक नोट लगा लेंगे यह बिगिनर्स के लिए बतारी हूं फ्रेंड्स जिसको डालने आते हैं वो आप अपने हिसाब स इसमें डाल लेगा और ऐसे हम इसमें फंदे डाल लेंगे तो तेरी चार, पांच, छैर, देखें, साथ, आठ, नो, दस इसी तरीके से फ्रेंड्स हम इसमें फंदे डालेंगे तो मैं इसमें फंदे डाल लेती हूँ 38 फंदे मैं ग्रीन के डालूंगी और उपर 2 फंदे मैं वाइट से डालूंगी तो मैं फंदे डाल लेती हूँ फिर मैं आपको आगे का दिखाऊ यह देखिए दो फंदे मैंने इसमें वाइट से डाल लिए हैं तो फ्रेंड्स सबसे पहले हम यह बेसिक रो बनाएंगे यह देखिए अराम से देखिए इसको हम ऐसे कर लेंगे देखे क्रोस किया है मैंने यहां पे और यह ऐसे हैं यह पूरी रो उल्टा उल्टा बनाते हुए मैं इसे नीचे तक कंपलीट करूँगी क्योंकि ज़्यादा फंदेया फ्रेंड्स इसी तरीके से मैं बनाऊंगी यह देखिए नीचे तक आ गई हमें बनाती हुई इस रो को हम इसी तरीके से कंपलीट करेंगे इसमें हमने कुछ भी नीकिया सिंपल बनाया है और यह देखिए हमारी सिदी साइड बनेगी इस साइड से भी फस्ट वाला ऐसे उताथ लेंगे और यह पूरी रो मैं इसी तरीके से उल्टा उल्टा बनाके उपर तक इसको मैं लेके जाऊंगी इसी तरीके से आपने बनाना फ्रेंड्स इस साइड से जो फंदा जिस कलर का होगा उसी कलर से आपने बनाना है तो मैं इसे उपर तक बना लेती हूँ इस देखिए उपर तक आ गई हूँ मैं उपर हमारे दो फंदे वाइट कलर के हैं तो देखिए thread को मैं ऐसे पीछे कर दूँगी और पीछे से यह ऐसे cross करके लेके आऊंगे इसको मैं उटा बनाऊंगे और किनारे वाले को मैं thread पीछे करके सीधा बना दूँगे दो basic row friends मैंने इसकी बना ली है अब देखिए अब हम अपना इसमें design start करेंगे तो दो फंदे मेरे पास white के हैं मैं इसमें दो और green के convert कर दूँगे यह देखिए यह हमारे यहाँ पे चार हो गए और आगे के फंदे में सारे ही नीचे तक इस row को complete करूँगे यह देखिए नीचे तक आ गई हो मैं अब नीचे दो फंदे में बिना बने छोड़ दूगे और इस साइड से इस row को मैं उपर तक बनाऊंगे उपर मैं एक बार और दिखाऊंगे आपको कि हमें thread को इस साइड कैसे लेना है क्रॉस करके तो मैं इसे बना लेती हूँ अब इसको हम पीछे कर देंगे और पीछे से वाइट ऐसे क्रॉस करके आगे लेके आएंगे तीन फंदे में ओल्टे बनाऊंगे किनारे वाले को मैं सीधा बनाऊंगे इसी तरीके से आपने बनाना फ्रेंड्स यहां पर हमारे किनारे पर बहुत सुंदर सी चोटी सी बनती जाएगी अब एक बार ओड देखिए फिर मैं इसको कली को कंप्लीट करके दिखाऊंगे यह देखिए दो हमने पहले रखे थे दो पिछली बार हमने convert कर दिये थे दो ह हम इस बार ओर एड कर लेंगे और पिछे हम दो फंदे छोड़ देंगे तो फ्रेंड्स इस साइड तो हम दो दो फंदे छोड़ दे हुए उपर की तरफ आएंगे और यह वाइट का कलर हम अंदर तक लेके जाएंगे तो मैं आपको जब दो फंदे मेरे बीच में बच होंगी जब तक हम इसको इसी तरीके से बनाएंगे उपर से अंदर की तरफ आएंगे और पीछे हम दो दो फंदे छोड़ेंगे तो मैं इसे बना लोगे वाइट को हम अंदर की तरफ ले आए हैं और पीछे से हमने सारे ही देखिए तो दो करके फंदे छोड़ दिये हैं आ अपने आप इसे बड़ा बना सकते हों दो फंदे बस एक्स्ट्रा डालिए और जोड़े के इज़ाब से आप इसमें फंदे डालिएगा यह देखिए यह दो फंदे बचे हुए हैं इनको भी हम इसमें एड़ कर लेंगे यह देखिए यहां तक हमने सारे फंदे छोड़ रखे हैं और यह आगे के फंदे देखिए ऐसे करोज कर लेंगे यह हम नीचे तक बना लेंगे ध्यान से देखिए दो दो करके हमने यहां तक फंदे छोड़ लिये थे अब हम इसमें बना लेंगे काफ़ी बड़ा बनके कम्प्रीट ओवर फ्रेंट से और अगर आप साड़ी और चुन्नी से बनाओगे तो ये और भी बड़ा बनेगा साड़ी और चुन्नी से भी बने बनाकर बहुत सारी वीडियो अपने चैनल पर डाल रखी है अलग लग तरह के डिजाइन आप जाके देख सकते हो ये देखिए अब राइट साइड से जो जैसा है मैं वैसा ही बनाओंगे इस रोखों मैं कम्प्रीट करूँगे देखिए बना लिपती हुए इसे अब देखिए उपर तक आ गई हुए ये देखिए फ्रेंड अब दिखाई देगा आपको ऐसी आपकी चोटी सी बनती जाएगी इस तरीके से आप इसे बनाओंगे तो इस साइड से ऐसे उतार लेंगे अब देखिए ये हमारे होगे दो तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारे, बारे, तेरे, चोदे, पंद्रे, सोले, सत्रे, ठारे, उननिस, बीस, एकिस, अब हम ये बेस फंदे ही बनाएंगे ये दो फंदे हम ग्रीन में कनवर्ट कर देंगे ये देखिए इसको हम ऐसे कर लेंगे और ये हम अब ये टीजाइन फ्रेंड्स उपर की तरफ जाएगा ये देखिए और इसको हम नीचे तक बनाएंगे और फिर से हम दो फंदे छोड देंगे यह देखिए फिर से हम दो दो फंदे छोड़ने स्टार्ट करेंगे नीचे से क्योंकि हमें नीचे से गुलाई बनानी है यह देखिए दो फंदे छोड़ देंगे यहीं से वापस मुड़ जाएंगे राइट साइड से इस रोपो में उतार के कम्प्लीट करूँगे देखिए उपर तक आ गई हमें इसे बनाती हुई अब एक बार फिर से देखिए फ्रेंट्स इस फ्लार को अब हम उपर के तरफ ले गयाएंगे दो फंदे थे हमारे वाइट के यह सारे हमने ग्रीन के कनवर्ट किये थे तो दो फंदे ही रहने तक मैं इसको इसी तरीके से बनाऊंगे अब पिछे हम दो दो फंदे इसी तरीके से छोड़ते हुए आएंगे बहुत सिंपल डिजाइन ना फ्रेंड्स और बहुत प्यारा डिजाइन है बिलकुल 3D की लुक देगा फिर से हम ये दो फंदे ध्यान रखे अब हम उपर की तरफ जाएंगे और ये नीचे के फंदे मैं नीचे तक बनाऊंगे और दो फंदे फिर से छोड़ दूँगे तो फ्रेंड्स इस्ट को मैं उपर तक यहां तक लेके आऊंगे इसे मैं बना लेते हूं देखे हमारा फ्लावर उपर की तरफ जाने लग गया है तो मैं इसे बना लेटी है, ये देखिये, ओपर तक ये मेरा फ्लावर, यहाँ तक आ गया है, ये देखिये, अब हम क्या करेंगे देखिये, ये, दो फंदे भी हम ये green से बनातेंगे, और देखिये, दो फंदे हमारे green के होगे, यहाँ से अब हम अपना color change करेंगे, ध्यान से देखिए हर बार आपने ऐसे ही करना है और ये अब सारे फंदे हम नीचे तक बना देंगे जैसे हमने फंदे डाल ले थे ग्रीन के हमने फंदे डाल ले थे और दो फंदे हमने वाइट के रखे थे अब हमारे वाइट के हुवे थर्टी एट फंदे हो जाएंगे और दो फंदे हमारे ग्रीन के हमने अपने कलर को चेंज कर दिया यहां तक हमने तो तो करके फंदे छोड़ लिये थे इस रो में हम यह अपना कलर भी चेंज कर लेंगे और अपने फंदे भी बना लेंगे यह देखिए अब जहाँ पे फ्रेंट से कली जो निचे हमने डिजाइन बनाया है जहाँ पे ग्रीन था वहाँ पे हमारा वाइट हो जाएगा और जहाँ पे वाइट था वहाँ पे ग्रीन हो जाएगा यह चेंज हो जाएगा बनाने का तरीका सेम है इसी तरीके से आपने बनाना है लेकिन color आपने इसी तरीके से change करने यह देखिए सारे इफंदे हम नीचे तक बना लेंगे इस side से भी इस row को complete करेंगे बनाके यह देखिए इसको हम पीछे कर देंगे पीछे से green आपके लेके आएंगे यह देखिए friends इस row में हमने अपने color को change कर लिया है इसी तरीके से आपने करना है यह देखिए अब जो यह हमारे change होगे दोनो color यह अब यहाँ पे जो यह कली बनी है green की अब आगे white की बनेगी और यह पूरा flower हमारा green का बनेगा यह देखिए स्टार्टिंग करके देदू मैं आपको इसी तरीके से आपने बनाना है एक बार हम इसको नीचे लेके जाएंगे देखिए दो फंदे इसमें convert कर दिये और दो फंदे नीचे छोड़ देंगे इसको हम अंदर तक लेके आएंगे जैसे यह लेके गए थे फिर हम बार की तरफ लेके आएंगे जब आपका पूरा हो जाएगा तो फिर से आपने इसी तरीके से color change करना है फिर हमारे अगली बार यही आ जाएंगे दो white के और पूरे सारे हमारे यह वाले green के हो जाएंगे तो इसी तरीके से friends आपने इसको change करते जाना है और बनाते जाना है काफी बड़ा बनके complete होगा तो मैं भी इसे complete कर लेती हूँ तो friends आपको design कैसा लगा मुझे comment करके जरूर गताईए पसंद आया है तो please इसे like कर लिजे चैनल पे नई हो तो subscribe कर लिजे बैल आइकन को प्रेस कर दीजे ताकि मेरी नई वीडियो का notification आपको सबसे पहले मिले मिलते है friends नेक्स्ट वीडियो में नई डिजान के साथ थैंक यू